आधुनिक आवर्त सारणी की जो खोज है वो की थी मोसले ने, ठीक है। आधुनिक आवर्त सारणी की खोज मोसले ने की थी। इसके अनुसार तत्वों के जो गुण हैं वो एटॉमिक नंबर, परमाणु संख्या के आवर्तिक फलन होते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो मोसले की आवर्ती सारणी है उसमें तत्वों के गुण एटॉमिक नंबर के आधार पर बनाई गई है वो, ठीक है। इसमें सात आवर्त होते हैं और अठारह वर्ग होते हैं, ये भी आपको याद रखना है। सात आवर्त होते हैं यानी हॉरिजॉन्टल लाइंस और अठारह वर्ग यानी वर्टिकल लाइंस होती हैं, ठीक है। इसके बाद <clears throat> परमाणु का आकार जब वर्ग में ऊपर से नीचे जाते हैं यानी कि नीचे जाते हैं तो परमाणु का आकार क्या होता है, बढ़ता है, क्योंकि एटॉमिक नंबर बढ़ता जाता है। आवर्त में बाएँ से दाएँ जाने पर परमाणु का आकार घटता है, ठीक है। जब आवर्त में बाएँ से दाएँ जाते हैं तो परमाणु का आकार घटता है और वर्ग में जब ऊपर से नीचे जाते हैं तो परमाणु का आकार बढ़ता है। ऐसे ही यदि विद्युत धनात्मकता की बात करें तो जब नीचे जाते हैं तो विद्युत धनात्मकता भी बढ़ती है और आवर्त में जब बाएँ से दाएँ जाते हैं तो घटती है, ठीक है। ये आपको याद रखना है कि जो चीज़ वर्ग में ऊपर से नीचे जाने पर बढ़ रही है वो आवर्त में बाएँ से दाएँ जाने पर घटेगी, यानी कि रिवर्स होगी, ठीक है। ऐसे भी आप याद रख सकते हो। अगला है आयनन ऊर्जा। आयनन ऊर्जा जब वर्ग में ऊपर से नीचे जाते हैं तो क्या होती है, घटती है। ऐसे ही जब आवर्त में बाएँ से दाएँ जाने जाते हैं तो बढ़ती है, यानी कि रिवर्स हो जाती है, ठीक है। विद्युत ऋणात्मकता ये भी नीचे जाते हैं तो घटती है। इलेक्ट्रॉन प्रीति ये भी घटती है, ठीक है। और बाएँ से दाएँ जाएँगे तो बढ़ेगी, ठीक है। केवल हमको वर्ग में ऊपर से नीचे का अगर याद रख लें तो बाएँ से दाएँ जाने पर रिवर्स कर देंगे उसका, ठीक है। एक चीज जो मेन क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है वो है फ्लोरीन की विद्युत ऋणात्मकता सबसे अधिक होती है, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन आता है डायरेक्ट, किसकी विद्युत ऋणात्मकता सबसे अधिक होती है, तो फ्लोरीन की विद्युत ऋणात्मकता सबसे अधिक होती है। यदि सबसे अधिक इलेक्ट्रॉन बंधुता पूछी जाए तो सबसे अधिक इलेक्ट्रॉन बंधुता, इलेक्ट्रॉन बंधुता सबसे अधिक जो इलेक्ट्रॉन बंधुता है वो होती है क्लोरीन की, ये भी आपको याद रखना है। सबसे अधिक इलेक्ट्रॉन बंधुता क्लोरीन की होती है, ठीक है। इसके बाद एक क्वेश्चन आपको ये भी याद रखना है कि जो आवर्त का प्रथम सदस्य होता है, आवर्त यानी कि हॉरिजॉन्टल, आवर्त का जो प्रथम सदस्य होता है वो होता है क्षार धातु, ठीक है। और जो अंतिम सदस्य होता है आवर्त का वो हमेशा अक्रिय गैस होती है, ठीक है, अक्रिय गैस। तो आवर्त का प्रथम सदस्य क्षार धातु होता है और अंतिम सदस्य होता है अक्रिय गैस। तो ये कुछ आवर्त सारणी से संबंधित इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें।